जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कक्षा छः का इतिहास पाठ आठ, मौर्योत्तर काल में भारत की स्थिति व विदेशों से संपर्क। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ा था। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखे हों तो हमारे इतिहास के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं वीडियो। हम अपने परिचितों, रिश्तेदारों आदि के घर जाते हैं। प्रायः हम इनसे रहन सहन, तौर तरीके, भोजन आदि संबंधी अच्छी बातें सीख लेते हैं। इसी प्रकार एक देश से दूसरे देश को जाने वाले लोग भी एक दूसरे से बहुत कुछ सीख लेते हैं। भारत में भी जब विदेशी लोग आए और यहाँ शासन किया तब उनसे हमने और उन्होंने हमसे बहुत सी बातें सीखी। मौर्यों के बाद लगभग दो सौ ईसा पूर्व से जो काल आरंभ होता है उसमें अधिकतर छोटे छोटे राज्य हुए। मौर्य साम्राज्य का जब पतन हो गया उसके बाद जो भी राज्य हुए उसमें छोटे छोटे राजा होते थे, छोटा छोटा उन लोगों का राज्य होता था। एक शक्तिशाली केंद्रीय शक्ति का अभाव हो चुका था जिसमें छोटे छोटे राजाओं, बहुत सारे राजाओं ने शासन किया है, जिसके बारे में आगे जा, देख जानेंगे हम लोग। पूर्वी भारत, मध्य भारत और दक्षिण भारत में मौर्यों के स्थान पर कई स्थानीय ब्राह्मण शासन सत्ता में आए, जैसे शुंग वंश, kanv वंश और सातवाहन। इनमें सातवाहन आंध्र सबसे अधिक प्रसिद्ध हुए। अब जानते हैं शुंग वंश के बारे में। मौर्य के बाद शुंग आए, फिर कण्व आए, फिर सातवाहन वंश आया। शुंग वंश मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद इसके मध्य भाग की सत्ता शुंग वंश के हाथों में आ गई। शुंग उज्जैन प्रदेश के निवासी थे तथा इनके पूर्वज मौर्यों की सेवा में थे। इस वंश का संस्थापक पुष्यमित्र शुंग था, जो अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ का सेनापति था। अब आगे kanv वंश। अंतिम शुंग शासक देवभूति की हत्या उसके सचिव वसुदेव ने की तथा पचहत्तर ईसा पूर्व में kanv वंश की नींव रखी। इसमें केवल चार शासक ही हुए, वसुदेव, भूमिमित्र, नारायण व सुषमन सुस्मर्ण। अंतिम शासक सुस्मर्ण की हत्या तीस ईसा पूर्व में सिमुक द्वारा कर दी गई।
सातवाहन वंश लगभग तीस ईसा पूर्व से दो सौ तीन ईस्वी तक चला। यह लंबा समय काल तक चला है सातवाहन वंश। इस वंश का संस्थापक सिमुक था। उसके उत्तराधिकारियों ने अपने पराक्रम से एक विशाल राज्य की स्थापना की। इसके इसके शासकों ने अभिलेखों एवं सिक्कों में अपने नाम के साथ अपने माता का नाम भी अंकित करवाया। इस वंश के शासक वैदिक धर्म के अनुयायी थे। इन्होंने सभी धर्मों के प्रति समान दृष्टिकोण अपनाया। बौद्ध भिक्षुओं को भी भूमि तथा ग्राम दान में दिया। इसी समय पत्थर की ठोस चट्टानों को काटकर चैत्यों और विहारों का निर्माण हुआ। इसमें कार्ले का चैत्य मंडप प्रसिद्ध है। देखिए, यह जो है कार्ले का चैत्य मंडप है। कार्ले के चैत्य का भीतरा भीतरी दृश्य ही है। अब चैत्य होता क्या है? चैत्य जो है बौद्ध धर्म के प्रार्थना स्थल होते हैं। पश्चिम उत्तर भारत पश्चिम उत्तर भारत में भी मौर्यों के स्थान पर मध्य एशिया और चीन से आए कई विदेशी राजवंशों ने अपना शासन जमाया, जैसे हिंद, यूनानी, शक, पहलव और कुषाण। सबसे अधिक विख्यात हिंद यूनानी शासक बिनादर हुआ। वह मिलिंद नाम से भी जाना जाता है। उसकी राजधानी पंजाब में साकल, आधुनिक सियालकोट थी। यूनानियों के बाद शक आए। शक शासकों में रुद्रदामन प्रथम सबसे अधिक विख्यात शासक था। शक के बाद पहलव पार्थियाई ईरान से भारत आए। वे शकों की तरह भारतीय राजतंत्र और समाज के विभिन्न अंग बन गए। पहलवों के बाद कुषाण आए। कुषाण शासकों में कनिष्क प्रथम सर्वाधिक विख्यात शासक हुआ। वह इतिहास में दो कारणों से प्रसिद्ध हुआ। पहला, उसने अठहत्तर ईस्वी में एक संवत चलाया जो शक संवत कहलाता है और भारत सरकार द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। दूसरा, उसने बौद्ध धर्म को अपनाकर कश्मीर में चौथी बौद्ध संगीति को भी आयोजित करवाया था।
पारस्परिक आदान प्रदान। तकनीकी। भारतीयों ने हिंद, यूनानी व कुषाणों से सोना व चांदी को पिघलाकर सिक्के बनाने का नया तरीका सीखा। यह विधि पूर्व प्रचलित चांदी के की चादर के कटे हुए टुकड़ों में लगे थप्पों के सिक्कों से अधिक सुंदर व स्पष्ट थी। इन सिक्कों में राजाओं के चित्र व लिपि बहुत ही सुंदर स्पष्ट दिख दिखती थी। देखिए, यह चांदी से निर्मित यूनानी सिक्का प्रणाली है और यह कुषाणकालीन सोने का सिक्का प्रणाली है। आगे पहनावा, शक व कुषाण पगड़ी, कुर्ती पजामा, लंबे जूट जूते और भारी लंबे कोट, शेरवानी को प्रचलन में लाए। व्यापार, मध्य एशिया व रोमन साम्राज्य से संपर्क होने से भारी मात्रा में सोना प्राप्त हुआ। कांच के बने बर्तन को बनाने की तकनीक में प्रगति भी प्रगति हुई। इस काल में नगरीकरण चोटी पर पहुंच गया था। कनिष्क ने तक्षशिला, पुरुषपुर नगर का सुंदरीकरण किया और कश्मीर में कनिष्कपुर नगर, आधुनिक काजीपुर श्रीनगर के पास बस बसाया। आधुनिक जो काजीपुर श्रीनगर है ना, यहाँ पर इसके पहले, अब तो नाम चेंजिंग कर गया हो गया है, ने इसके पहले कनिष्क के समय कनिष्कपुर नगर इसका नाम था। कनिष्क ने इसका इसे बसाया था। आगे कुषाणों ने चीन से मध्य एशिया होते हुए रोमन साम्राज्य को जाने वाले प्रख्यात रेशम मार्ग पर नियंत्रण कर लिया था, जिससे भारतीय व्यापार के लिए नए अवसर मिले और भारतीय व्यापार में वृद्धि हुई। यह देखिए, कनिष्क का बिना सिर का मूर्ति है। यह मानचित्र है, मानचित्र का एक अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें आप लोग देख लीजिएगा। अब विज्ञान और प्रौद्योगिकी, हिंद यूनानियों के संपर्क से खगोल एवं ज्योतिष शास्त्र में प्रगति हुई। सप्ताह के हर दिन को सूर्य, चंद्रमा एवं अन्य ग्रहों के नाम से पुकारते हैं, जैसे रवि, सोम, मंगल, शनि। यह हमने यूनानियों से सीखा। यूनानी औषधि पद्धति के विषय में जानकारी हुई।
यूनानियों से हमें यूनानी औषधि पद्धति के बारे में जानकारी प्राप्त हुआ। उसके बाद कनिष्क के समय चरक नामक चिकित्सक हुए। इन्होंने चरक संहिता नाम की एक पुस्तक लिखी जिसमें लगभग छह सौ से ज़्यादा औषधियों के बारे में लिखा है। यह संहिता निर्देश देती है कि चिकित्सक को अपने मरीजों के साथ विश्वासघात कभी नहीं करना चाहिए। मूर्तिकला। कुषाण काल की कला के दो प्रमुख केंद्र मथुरा एवं गांधार थे। माना जाता है कि बुद्ध की प्रतिमा की कल्पना एवं निर्माण सर्वप्रथम गांधार मूर्ति शैली के मूर्तिकार द्वारा की गई। इन मूर्तियों में बुद्ध को आध्यात्मिक मुद्रा एवं लहराते बालों के साथ सर पर जटा या उभरा उभार को दिखाया गया है। इस शैली की मूर्तियों में स्लेटी या नीले धूसर बलुआ पत्थर का प्रयोग किया जाता था। मथुरा मूर्ति शैली के मूर्तिकारों द्वारा निर्मित बुद्ध की पद्मासन में बैठी मूर्ति प्राप्त हुआ हुई है। सिर के पीछे प्रभा मंडल है तथा चेहरे पर प्रसन्नता का भाव है। ये मूर्तियां लाल बलुआ पत्थर में बनाई गई है। एक बार देख लीजिए मूर्तियों को। यह गांधार शैली की मूर्ति है, यह मथुरा शैली की मूर्ति है। भगवान बुद्ध का जो मूर्ति है इसका सर्वप्रथम निर्माण गांधार के मूर्तिकारों ने किया था। आगे अब राज्य व्यवस्था के बारे में जानते हैं। राजा में देवत्व की भावना की प्रणाली शकों एवं कुषाणों से प्राप्त हुई। शाहानुशाही की अवधारणा कुषाणों की देन है। उन्होंने भारत से क्या सीखा? विदेश से आए आक्रमणकारियों ने इस देश की संस्कृति को आत्मसात कर लिया। यहाँ के धर्म एवं संस्कृति से वे अत्यधिक प्रभावित हुए। भारत में विदेशी प्रभाव से एक मिली जुली संस्कृति का विकास हुआ। चीन ने बौद्ध चित्रकला भारत से सीखी। चीन जो बौद्ध चित्रकला है भारत से सीखी सीखा है। भगवान बुद्ध का जो मूर्ति का चित्रकला है चीन भारत से सीखा है।
भारतीय संस्कृति में अन्य देशों की संस्कृतियों को मिला लेने की अपूर्ण क्षमता रही है। यही कारण है कि विदेशी आक्रमणकारी भी भारतीय समाज के विभिन्न अंग बन गए।
भारतीय संस्कृति में सहिष्णुता, सामाजिक मेल-जोल, लचीलापन, उदारवादिता व वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम का मतलब होता है पृथ्वी के सभी निवासी एक ही परिवार के सदस्य हैं। कुटुंबकम को ही आदर्श माना गया है। इस कारण यह संस्कृति आज भी विद्यमान है, जबकि अन्य समकालीन प्राचीन सभ्यता जैसे मेसोपोटामिया, मिस्र, यूनान एवं रोम विलुप्त हो चुकी है और उनके भौतिक अवशेष ही बचे हुए हैं इस समय। और भी जानिए, सबसे पहले भारत में सोने का सिक्का कुषाण शासक बीम कैडफिसस ने जारी किया। कुषाण शासकों ने भारत में सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के चलाया। इसी समय बौद्ध धर्म दो संप्रदायों में बंट गया, हीनयान और महायान। कनिष्क महायान का संरक्षक था। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए।